Hello everyone, welcome to Abhipsa Education For Excellence. I hope आप लोग अभीप्सा के मिशन 2023 को एकदम तरीके से एंजॉय कर रहे होगे और जबरदस्त तरीके से पढ़ाई कर रहे होगे। तो आज हम लोग ना नया अध्याय शुरू करने वाले हैं, अध्याय 6, जिसका नाम है अवकलज के अनुप्रयोग। अवकलज के अनुप्रयोग की बात करना चाह रहा हूं मैं आपसे आज। मतलब ये इतना जबरदस्त टॉपिक है और ये इतना जबरदस्त चैप्टर है कि ये कब खत्म हो जाएगा ये पता नहीं चलेगा, क्योंकि अब तक मैं आप लोग का बेस बना चुका हूं। इसमें ना त्रिज्या की बात करेंगे, आयतन की बात करेंगे, क्षेत्रफल की बात करेंगे, स्पर्श रेखा की प्रवणता की बात करेंगे, और ये दो वीडियो में खत्म हो जाएगा। ज्यादा से ज्यादा तीन वीडियो जाएगा। मैं कोशिश करूंगा कि दो वीडियो में खत्म हो जाए पूरे कंसेप्ट के साथ, और अगर तीन वीडियो चला गया तो ठीक है, कोई बात नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, इसमें ना एक क्वेश्चन आने वाला है, एक क्वेश्चन आने वाला है, एक क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन आएगा, ये एक क्वेश्चन आ गया, एक क्वेश्चन आने वाला है। और कितने नंबर का आने वाला है ये आप बताओगे, कितने नंबर का आने वाला है ये आप बताओगे। मैं हिंट देता हूं, मान लो एक बॉल में चार रन चाहिए, एक बॉल में चार रन चाहिए तो चौका मार के जीत जाओगे, सर छक्का मार के भी जीत जाएंगे, ठीक है भाई, चौका मार के भी जीतोगे क्या? हाँ, चार नंबर के आएगा, ठीक है। ये अब कई लोग बोलेंगे सर छह रन मार के भी तो जीत सकते हैं, पर वो छह नंबर का आएगा नहीं, ठीक है। इसके लिए हम लोग देखते हैं, प्रस्ताव रखते हैं कि भैया छह नंबर के ले दो, क्योंकि मैं ऐसा एग्जांपल दे दिया तो ठीक है। एक क्वेश्चन आएगा, चार नंबर का आएगा। मैं इसमें ना ज्यादा ना बेसिक के बारे में बात नहीं करूंगा, मैं डायरेक्ट ना अभ्यास क्वेश्चन करवाने वाला हूँ, डायरेक्ट डायरेक्ट अभ्यास क्वेश्चन करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो अभ्यास क्वेश्चन डायरेक्ट चालू करते हैं। इस मूवी में क्या क्या देखेंगे मैं बात करता हूँ, पर मैं इससे पहले मैं बता दूं, जो भी स्टूडेंट ना अभीप्सा के मिशन 2023 से शुरू से अगर जुड़े हुए हैं, तो मैं गणित पढ़ाता हूँ, मालूम है गणित का ही तो है, अभी विज्ञान तो ना है, तो ठीक है। तो इसमें मैं अब तक क्या क्या चीज करवा चुका हूँ बताऊँ आप लोग को। चैप्टर एक, चैप्टर दो, chapter three, chapter four, chapter five, chapter seven, chapter eight, chapter nine, और आज रात को चैप्टर सिक्स खत्म हो जाएगा। आज रात को जब आप इस वीडियो प्ले करेंगे तो आपको पूरा चैप्टर सिक्स आपको मिल जाएगा। तो मतलब आज रात, आज रात तक आपका ये नौ चैप्टर, आपका ये नौ चैप्टर एक से लेकर नौ तक खत्म हो जा रहेगा, खत्म हो जा रहेगा। और अगर आप सीरियस स्टूडेंट हैं और मेरे साथ बने हुए हैं, टीम अभीप्सा के साथ बने हुए हैं, तो मजे की बात बताऊं, आपका भी नौ चैप्टर हो जा रहेगा। और अभी भी ना एग्जाम में इतना समय बाकी है कि अगर गणित में आज की डेट में आप लोगों को नौ चैप्टर हो गया, मतलब आप तो मतलब अपने लिए ताली बजा सकते हो, अपने आप को शाबाशी दे सकते हो, समझ रहे हो, अपने आप को पार्टी दे सकते हो आप, अगर नौ चैप्टर आज की डेट में अगर हो गया तो ठीक है। फिर तो अब डायरेक्ट मैं इसमें स्टार्ट करूंगा, डायरेक्ट मैं स्टार्ट करूंगा, ठीक है। अब क्वेश्चन डायरेक्ट स्टार्ट करूंगा। चलो फिर तो क्वेश्चन नंबर एक आपकी स्क्रीन के सामने चार नंबर के लिए ये रहा, ये रहा बोला मैं। चलो ध्यान से देखते हैं क्या बोला, एक वृत्त की त्रिज्या। अच्छा यहाँ पे मैं एक ना एक चीज को आप लोगों को फोकस कराना चाह रहा हूं, वो क्या चीज है बस ध्यान से देखना। एक वृत्त की त्रिज्या दो सेंटीमीटर प्रति सेकंड की एक समान दर से बढ़ रही है। ध्यान से देखना क्या है, त्रिज्या जो है दो सेंटीमीटर प्रति सेकंड, प्रति सेकंड की प्रति सेकंड, दो सेंटीमीटर प्रति सेकंड की एक समान दर से बढ़ रही है। बस इसको ध्यान देना, इसको ध्यान दो, ठीक है। मतलब एक वृत्त की त्रिज्या है जो दो सेंटीमीटर पर सेकंड की दर से बढ़ रही है। क्लियर? क्षेत्रफल में वृद्धि किस दर से होगी? क्षेत्रफल में वृद्धि किस दर से होगी? क्षेत्रफल में वृद्धि किस दर से होगी जबकि त्रिज्या 10 सेंटीमीटर हो? ध्यान से आप लोग देखना, अगर मैं सॉल्व करा रहा हूं ऐसे ही मैं ना चार क्वेश्चन लूंगा और आपके पूरे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे इस क्वेश्चन से रिलेटेड। पहले क्वेश्चन में थोड़ा सा टाइम लूंगा, दिमाग लगाना। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक वृत्त है, एक वृत्त में बनाया, बस ध्यान से बस देखते रहो, बस ध्यान से बस देखते रहना। एक मैं वृत्त बनाया, ये मैं वृत्त बनाया, ये ये मैं एक वृत्त बनाया। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक ये वृत्त है जो दो सेंटीमीटर प्रति सेकंड, मतलब हर सेकंड दो सेंटीमीटर की दर से बढ़ रही है, हर सेकंड। मान लो अभी इसका सेंटीमीटर दो है, तो अभी इसका सेंटीमीटर क्या होगा, छेद इसका त्रिज्या का ना, त्रिज्या तो चार हो जाएगा। कब तक बढ़ेगी, दस सेंटीमीटर तक करना है, क्योंकि हम लोग को इस वृत्त का क्षेत्रफल निकालना है जब उसकी त्रिज्या दस सेंटीमीटर हो। अगर मैं मान के चलूं कि अभी दो सेंटीमीटर है, ये दो सेंटीमीटर है, ध्यान से देखना ना, ध्यान से देखना, अगर ये दो सेंटीमीटर है इसकी त्रिज्या दो सेंटीमीटर है, तो अभी एक सेकंड के बाद दो सेंटीमीटर के दर से बढ़ जाएगी। अभी दो सेंटीमीटर है, अगले ही सेंटीमीटर वो और दो सेंटीमीटर बढ़ जाएगी, तो चार सेंटीमीटर हो जाएगा, चार सेंटीमीटर हो जाएगा, चार सेंटीमीटर हो जाएगा। फिर अगले ही सेकंड, फिर वो अगले ही सेकंड फिर दो सेंटीमीटर की दर से बढ़ेगी, तो वो छह सेंटीमीटर हो जाएगा, वो छह सेंटीमीटर हो जाएगा। फिर अगले ही सेकंड, फिर अगले ही सेकंड वो, फिर अगले ही सेकंड वो आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। बोलो हाँ या ना, ये पूरा बराबर है, ठीक है, आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। फिर अगले ही सेकंड, अगले ही सेकंड वो दस सेंटीमीटर का हो जाएगा। ध्यान से बस देखते रहना, बस ध्यान से बस देखते रहना, आपको कुछ नहीं करना है अभी लाइफ में, सब मोह माया भूल जाओ, सब चीज भूल जाओ और बस यहाँ पे कंसंट्रेट करो। ये ये हो गया। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बस ध्यान से देखना, ये आप लोगों को बनाने की जरूरत नहीं है, बना लोगे तो भी अच्छा है। अगर एक वृत्त की त्रिज्या दो सेंटीमीटर प्रति दर से बढ़ रही है, मान लो ये दो है, तो अब चार हो जाएगी अगले सेकंड, फिर छह हो जाएगी अगले सेकंड, फिर आठ हो जाएगी अगले सेकंड, ये सब त्रिज्या है, त्रिज्या यहाँ ओरिजिन से ही लेते हैं, फिर ये दस सेकंड हो जाएगी, दस सेंटीमीटर सॉरी, है ना, ठीक है। तो आपको क्या करना है, क्षेत्रफल में वृद्धि, ये अभी इसका क्षेत्रफल क्या था, इतना बड़ा था जब त्रिज्या दो थी, अब ये बढ़ते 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 इतना हो गया है, तो क्षेत्रफल में वृद्धि तो हुई। अभी क्षेत्रफल बस इतना था, अब बढ़ते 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 क्षेत्रफल इतना हो गया है, ठीक है। तो आपको वही बताना है कि इस क्षेत्रफल में वृद्धि किस दर से होगी। मतलब अगर मैं ओवरऑल बात करूं तो इस ये जो बड़ा गोला है ना, उसका आपको क्षेत्रफल में वृद्धि बताना है। ध्यान से बस देखते रहना। तो क्वेश्चन दिया क्या है, आप लोग इसको पहले समझो। क्वेश्चन क्या दिया है, कैसे लिखते हैं मैं बता रहा हूं। त्रिज्या को हम लोग आर से शो करते हैं। वृत्त की त्रिज्या क्या होती है, आर होती है। इसमें बोल रहे हैं एक वृत्त की त्रिज्या दो सेंटीमीटर प्रति सेकंड की एक समान दर से बढ़ रही है। जब कोई चीज दर से बढ़ रही है बोलता है तो कैसे करना है मैं बता रहा हूं, ध्यान से देखना। ये क्या है, सेंटीमीटर प्रति सेकंड, आर दिया हुआ है, तो ऐसे करेंगे डी बाई डी टी और ये आर। ये क्या होता है, डिफरेंशिएशन का मतलब होता है किसी के कंपैरिजन में कोई दर में चेंजेस, है ना। ये तो कैसे लिखेंगे हम लोग, ये आर है, आर, आर दर से बढ़ रहा है, आर किसी दर से बढ़ रहा है, और कैसे बढ़ रहा है, किसके रिस्पेक्ट में बढ़ रहा है, प्रति सेकंड, इस टाइम के रिस्पेक्ट में बढ़ रहा है। जैसे कि ध्यान से देखो, मेरी, मेरा जो एज है, उम्र है, वो बढ़ रहा है, उम्र मेरा बढ़ रहा है, हर दिन बढ़ रहा है, तो किसके रिस्पेक्ट में बढ़ रहा है बोलूंगा, दिन के रिस्पेक्ट में बढ़ रहा है, ठीक है। अगर ये है, ये, ये जो लकड़ी है और ये, ये इससे छोटा है बोलूंगा, तो मैं क्या बोलूंगा, किससे कंपैरिजन करा रहा हूं, इससे कंपैरिजन करा रहा हूं। तो नीचे क्या लिखूंगा, यहां पे जिससे हम लोग जिस दर से बढ़ रहा है या घट रहा है उसको लिखते हैं। तो ये वाला एग्जाम्पल अभी छोड़ दो, अभी छोड़ दो। तो यहां पे हमेशा याद रखना क्या बढ़ रहा है, त्रिज्या। तो यहां पे मैं आर लिखा, यहां पे आर लिखा, बस ध्यान से देखते जाओ, हो गया। यहां पे मैं आर लिखा, ये आर लिखा। अब पर सेंटीमीटर बढ़ रहा है, पर मीटर बढ़ रहा है, पर सेकंड बढ़ रहा है, क्या बढ़ रहा है, प्रति सेकंड बढ़ रहा है, प्रति सेकंड। तो प्रति सेकंड है और सेकंड टाइम की इकाई होती है, तो यहां पे मैं टी लिखा, यहां पे मैं क्या किया, टी लिखा, ये टी, यहां पे मैं टी लिखा। तो समझ में, अगर मैं बोलता कि इसका एरिया बढ़ रहा है तो क्या करते, समय के रिस्पेक्ट में बढ़ रहा है, तो मैं क्या लिखता, D by D T, area बोला है तो यहां पे ए लिख देता। तो जो बढ़ रहा है उसको ऊपर लिखना और प्रति किसके, सेकंड के, समय के क्या है उसको नीचे लिखना। बस अभी इतना ही सोचो, बस अभी ज्यादा दिमाग नहीं लगाओ, ठीक है। और अब ये वाला एग्जाम्पल अभी माइंड में मत रखना, तो ठीक है। तो ये किस क्या बोल रहा है, दो सेंटीमीटर ना, तो ये दो सेंटीमीटर प्रति सेकंड, सेंटीमीटर प्रति सेकंड, हाँ भाई, आप हिंदी में लिखोगे तो भी चल जाएगा और ये भी लिखोगे तो कोई गलत नहीं है, प्रति सेकंड। तो इसका मतलब क्या होता है, इन दोनों का मतलब समझो। अगर मैं बोला आर बराबर दो सेंटीमीटर, इसका मतलब होता है वृत्त की त्रिज्या है दो सेंटीमीटर। अगर मैं बोला डी आर बटे डी टी, मतलब वृत्त की त्रिज्या दो सेंटीमीटर के दर से बढ़ रही है प्रति सेकंड। इन दोनों में फर्क है, इन दोनों में फर्क है। तो जब कभी भी दर चेंज हो रहा है बोलेंगे तो हम लोग डी बाई डी टी का यूज करेंगे, यहाँ पे टी इसलिए क्योंकि सेकंड। तो आप लोग इन दोनों में डिफरेंस समझे होंगे। अब ये तो हम लोग को दिया है, अब वो रहे क्षेत्रफल में वृद्धि की दर ज्ञात करो। मान लेता हूं मैं, मान लिया वृत्त का क्षेत्रफल, माना वृत्त, वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल को मैं ए मान लेता हूं। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, pi r square, pi r square, ये वृत्त का क्षेत्रफल है। पर हम लोग को क्षेत्रफल में वृद्धि की दर क्या होगी वो बताना है। तो क्षेत्रफल में वृद्धि की दर, तो d बाई डी टी हम लोग को आंसर किसमें देना है, कहाँ है कि त्रिज्या 10 सेंटीमीटर हो। क्षेत्रफल हम लोग किसके रिस्पेक्ट में दे रहे हैं, सेंटीमीटर प्रति सेकंड के, यहाँ पे सेकंड है तो d बाई डी टी। और हम लोग को क्या है, ये एरिया है तो ये ए। ध्यान से देखो, अगर सिर्फ ए लिखूं तो एरिया होगा, d by D T A लिखूं तो एरिया बढ़ रहा है वो शो करेगा। तो बोला ना क्षेत्रफल में वृद्धि, तो ये शो करेगा क्षेत्रफल में वृद्धि। तो हम लोग को यही क्षेत्रफल में वृद्धि फाइंड करना है जब आर हमारा, आर हमारा 10 सेंटीमीटर हो, हमारा आर जो है वो 10 सेंटीमीटर हो, ये हम लोग को फाइंड करना है, ये हम लोग को फाइंड करना है। पहला क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन भी सेम है, थोड़ा सा पेशेंस रखो, समझ में आएगा। तो ठीक है, ये दर वाले में थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हो, तो हम लोग को ये फाइंड करना है। तो ठीक है, फाइंड कर लेते हैं। हम लोग को ए मालूम है क्या, ए मालूम है, उसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे। ए क्या है, ए है pi r square, pi r square. मैं दोनों तरफ क्या कर रहा हूं, टी के सापेक्ष डिफ्रेंशिएशन कर रहा हूं, तो ये डी ए बटे d t is equal to D बटे डी टी, दोनों, दोनों में मैं डी बाई डी टी का क्या कर रहा हूं, डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं या मल्टीप्लाई कर रहा हूं। ठीक, ये पाई आर स्क्वायर, ठीक है क्या, यहां तक बस ध्यान से देखना। तो क्या हो जाएगा ये d A by d T, d A by d T, pi बाहर हो जाएगा, पाई बाहर हो जाएगा, कांस्टेंट बाहर होता है, ये मैं पिछले अध्याय में आप लोगों को बता चुका हूं, आर स्क्वायर। ठीक है, आर स्क्वायर कांस्टेंट नहीं है, हमारा त्रिज्या जो है आर जो हमारा है, आर जो है वो फंक्शन ऑफ टी है, ठीक है, आर का समय समय के साथ कुछ ना कुछ संबंध है, तो ये कांस्टेंट नहीं है। तो अब इसको डिफरेंशिएट कैसे करेंगे, d A by D T, ये हो गया पाई। इस आर को अब टी के सापेक्ष करना है तो यहाँ पे टी का फलन होना चाहिए, तो इस आर को आप लोग टी मान लो, इस आर को आप लोग टी मान लो, इस आर को आप लोग टी मान लो, मान लिए टी, तो टी स्क्वायर का क्या हो जाएगा, टी स्क्वायर का differentiation two T, T square का डिफरेंशिएशन हो जाएगा टू टी, टू, लेकिन टी नहीं लिखूंगा, जिसको टी माना हूं उसको लिखूंगा, जिसको टी माना हूं उसको लिखूंगा, किसको टी माना हूं, आर को, तो ये आर। अब उधारी चुकाऊंगा मैं, उधारी चुकाऊंगा तो क्या करते हैं, जिसको टी माना हूं उसको एक बार डिफरेंशिएशन कर देते हैं, जिसको भी हम लोग कुछ माने हैं ना उसको फिर से डिफरेंशिएशन कर देते हैं। तो क्या करूंगा, डी बाई डी टी, किसको टी माना हूं, आर को, तो यहाँ पे ये लिख दिया। ध्यान से बस देखते रहना। अगर ये वाला लाइन किसी को समझ में नहीं आया है तो आप लोग मेरे अवकलन का वीडियो को देखो, समझ में आ जाएगा। तो ये क्या आया, d A by D T, d A by D T, यहाँ पे टू पाई आर अरेंज करके लिख लेता हूँ, D R by D T. अब इसमें वैल्यू बस पुट करूंगा तो आंसर आ जाएगा। D A by D T, ये हो गया two, two into pi, pi R क्या, ध्यान से देखना आर क्या बोल रहा है, जब आर मेरा क्या हो 10 सेंटीमीटर हो तब ये निकालना है, जब आर 10 सेंटीमीटर हो तो आर की वैल्यू 10, आर की वैल्यू 10, और ये क्या हो रहा है D R by D T, दोनों दोनों डिफरेंट, आर क्या हो रहा है जब उसकी त्रिज्या 10 सेंटीमीटर हो और D R by D T किस दर से बढ़ रही है, उसकी त्रिज्या किस दर से बढ़ रही है, 2 सेंटीमीटर की दर से बढ़ रही है। यहाँ पे हम लोग लिखे हैं D R by D T की वैल्यू, तो D R by D T की वैल्यू यहाँ पे है 2। समझ में आया? तो अगर मैं इसको गुणा करूं तो D A by D T क्या मिलने वाला है, D A by D T दो दूनी चार, चार गुणा दस हो जाएगा चालीस पाई, चालीस पाई। और हम लोग की इकाई क्या चल रही है, यूनिट सेंटीमीटर प्रति सेकंड। तो हम लोग क्या निकाले हैं, क्षेत्रफल निकाले हैं, तो यहाँ पे सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड करेंगे। हमारी जो इकाई है सेंटीमीटर पर सेकंड में चल रही है, यहाँ पे दिया है सेंटीमीटर पर सेकंड, लेकिन जब एरिया निकालते हैं तो जब एरिया निकालते हैं तो उसका जो यूनिट वर्ग इकाई होता है, तो जो भी आपका चल रहा हो मीटर पर सेकेंड, किलोमीटर पर सेकेंड, उसमें स्क्वायर लगाना, क्षेत्रफल में स्क्वायर लगाते हैं तो सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड ये हुआ। तो आपका जो आंसर आ गया ना, क्षेत्रफल में वृद्धि 40 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड से बढ़ रही है जब त्रिज्या 10 सेंटीमीटर हो। तो आप उत्तर में लिखेंगे, आप उत्तर में लिखेंगे कि वृत्त की त्रिज्या, सॉरी वृत्त का क्षेत्रफल ना, वृत्त का क्षेत्रफल 40 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड की दर से बढ़ रही है जब त्रिज्या दस सेंटीमीटर हो, दस सेंटीमीटर ये हो गया। ये ऐसे करते हैं। तो जिसको भी ये समझ में नहीं आया होगा, थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ होगा, इससे रिलेटेड प्रॉब्लम हुआ होगा, तो अगले क्वेश्चन में सॉल्व हो जाएगा, मैं एकदम आपको क्लियर कर दूंगा। लेकिन डिफरेंशिएशन में अगर प्रॉब्लम हुआ होगा, ये उधारी उधारी चुकाने के लिए हम लोग ऐसे करते हैं, ये डिफरेंशिएशन अध्याय पाँच में बताया हूं, तो आप लोग को उसके लिए अध्याय पाँच में जाना पड़ेगा। तो देखो क्वेश्चन टू आप लोग को कैसे समझ में आने वाला है, ध्यान से देखना। बुलबुले की बात किया है, बुलबुले की बात किया है, बुलबुला वृत्त नहीं होता है, स्फेयर शेप का होता है। मैं अभी सब बता रहा हूं, मैं सॉल्व करके लिखा। बोला है एक हवा के बुलबुले की त्रिज्या, यहां पे देखो की त्रिज्या, त्रिज्या एक बटा दो सेंटीमीटर प्रति सेकंड की दर से बढ़ रही है, की दर से बढ़ रही है। जब बुलबुले की त्रिज्या एक सेंटीमीटर हो तब किस दर से बुलबुले का आयतन बढ़ रहा है, ये निकालना है। ध्यान से देखो, हम लोग को त्रिज्या नहीं गिवन है, आर नहीं गिवन है। अगर कोई लिखेगा आर एक बटा दो ना, क्या बोल रहा है, एक हवा के बुलबुले की त्रिज्या सेंटीमीटर प्रति सेकंड की दर से बढ़ रही है, प्रति सेकंड की दर से बढ़ रही है, तो ये क्या लिखा है, डी आर, क्योंकि हमारी त्रिज्या बढ़ रही है प्रति सेकंड। सेकंड क्या है, टाइम, टाइम का यूनिट क्या होता है, टी, टी फॉर टाइम, ठीक है, ठीक है, टाइम का यूनिट सेकंड होता है, हाँ ठीक, की दर से बढ़ रही है कितना, हाफ एक बटा दो सेंटीमीटर पर सेकंड, ये ऐसे बढ़ रही है, ठीक है। तो उस बुलबुले की त्रिज्या एक सेंटीमीटर है, जब उस बुलबुले की त्रिज्या एक सेंटीमीटर तो बुलबुले का आयतन, आयतन बोल रहा है, आयतन। तो ध्यान से देखो हम लोग क्या बोला है, बुलबुले का आयतन जो होता है ना, ये बुलबुले का, ये बुलबुले का आयतन, बुलबुले का आयतन आप लोग को मालूम है क्या बुलबुले का आयतन क्या होता है? बुलबुले का आयतन होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब. इसको मैं कैपिटल वी से अगर शो कर लिया तो ये बुलबुले का आयतन है। मेरे को बोला है बुलबुले का आयतन जो है किस दर से बढ़ रहा है, तो मुझे क्या पूछा है बताऊं, ये बुलबुले का आयतन को मैं वी लिया, वी किस दर से बढ़ रहा है मतलब dt, और जब आर क्या हो, आर क्या हो, एक सेंटीमीटर हो, आर क्या हो जब एक सेंटीमीटर हो, तो मुझे ये पूछा है और ये गिवन है, ये गिवन है, ये पूछा है, ध्यान से देखना। तो मैं v निकाल लेता हूं, फिर t के सापेक्ष डिफरेंशिएशन कर लूंगा। V निकालना क्या, v तो है, तो v क्या है, v है four by three pi r cube. तो दोनों पक्षों में t के सापेक्ष मैं अगर अवकलन कर दूं तो कर देता हूं d by d t चार बटा तीन पाई आर क्यूब, ठीक है। इसमें चार बटा तीन और पाई कांस्टेंट है तो बाहर निकाल लेता हूं, डी वी बटा डी टी, ये चार बटा तीन pi d by d t r cube. R constant नहीं है क्योंकि जो त्रिज्या है ना, त्रिज्या है उस इस पे तो डिपेंड कर रहा है ना, इस वी पे, तो त्रिज्या हमारा आयतन पे डिपेंड, मतलब टाइम पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट टर्म पे अभी मत जाओ। आर जो है ना, आर, आर जो है, आर इसमें आ रहा है ना, किसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है, और आर ना डिपेंड कर रहा है टी में, और वो जो टी है ना ये वी टी पे डिपेंड कर रहा है। अब देखो पूरा घूम गया होगा, तो इतना दिमाग मत लगाओ भाई, त्रिज्या यहाँ पे दिया हुआ है ना, तो त्रिज्या को कांस्टेंट नहीं लेना, ठीक है, त्रिज्या को कांस्टेंट नहीं लेना। तो चलो अगर मैं इसका फॉर्मूला लगा दूं तो d v by D T चार बटे तीन पाई, अब ये तो टी है तो यहाँ पे टी होना चाहिए, तो इसको टी मान लो ना, तो क्या हो जाएगा, टी की घात तीन का डिफरेंशिएशन कर लो, तीन की घात तीन, अरे डिफरेंशिएशन आप लोगों को मालूम है कि नहीं, भूल तो नहीं गए। डी बाई डी एक्स लिखाता था, एक्स की पावर एन, एन सामने आ जाता था और यहाँ पे घात में कम हो जाता था, एन की जगह टी है तो यहाँ पे बस टी आ जाएगा, एक्स की जगह, एक्स की जगह टी है। तो टी की पावर थ्री अगर हो गया, टी के रिस्पेक्ट में टी की पावर थ्री क्या हो जाएगा, टी की पावर थ्री हो जाएगा थ्री टी स्क्वायर। लेकिन टी नहीं लिखूंगा, किसको लिखते हैं, जिसको मानता हूं उसको लिख रहे हैं। किसको मैं टी माना हूं, आर को माना हूं, तो यहां पे इसको आर को अगर मैं टी माना हूं तो टी क्यूब का क्या हो जाएगा, टी क्यूब का क्या हो जाएगा, three T square, three T square. लेकिन मैं टी नहीं लिखूंगा, जिसको टी माना हूं उसको लिखूंगा, तो थ्री आर स्क्वायर. अब उधारी चुकाओ, यहाँ पे तो टी है ही नहीं, तो क्या करें उधारी चुकाने के लिए, जिसको टी माने हो उसको एक बार डिफरेंशिएट कर दो, एक बार डिफरेंशिएट कर दो। अवकलन में पूरा बता चुका हूं, तो ध्यान से अगर देखोगे तो तीन से तीन तो टाटा हो गए, तो क्या आया dv by d t, dv by d t चार पाई, चार pi r square d r by d t हो गया, ये हो गया, ये dv by D T ये आया चार पाई आर स्क्वायर. कब है, मैं आयतन कब निकाला हूं, जब त्रिज्या एक सेंटीमीटर हो, तो इस आर की जगह एक रखो। D R by D T की वैल्यू कहीं पे है, D R by D T की वैल्यू एक बटा दो है, ये दे एक बटा दो, तो यहाँ पे कर दो एक बटा दो, तो देखो दो से ये चार कट गया दो बार में, तो क्या आ जाएगा dv by D T, ये टू पाई, टू पाई और एक की घात दो एक होता है, मतलब dv by D T क्या आ गया दो पाई। अब हम लोग किस में चल रहे हैं, सेंटीमीटर प्रति सेकंड, सेंटीमीटर प्रति सेकंड, ध्यान रखना। जब एरिया बोला तो स्क्वायर लगाते हैं, और जब आयतन पूछता है ना तो यहाँ पे घात में तीन लगाते हैं आयतन में, ठीक है, वॉल्यूम की जब बात होती है। तो मेरा ये आंसर आया। तो आप उत्तर लिखोगे जब बुलबुले की त्रिज्या एक सेंटीमीटर है तब टू पाई के दर से बुलबुले का आयतन बढ़ रहा है, तो टू पाई की दर से बुलबुले का आयतन बढ़ रहा है। अभी ऐसे ही दो क्वेश्चन करवाऊंगा, फिर ये टॉपिक हो जाएगा। ये कब कराऊंगा? नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगा। ये आपसे बनता है क्या, ये आपसे बनता है क्या, बना के रखियो। अपन मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू।